हलो गाइच बेलेकम तो नीए व्लॉग वीडियो तो अभी हम आचुके विहार सुर्फ के भैसा सुर्फ तो यहां पर मा बैशनों माता का गुफा बन रहा है तो मैं आपको इस ब्लॉग में पूरे अच्छे से मैं आपको दिखाने वाला हूं कि कैसे बन रहा है किस तरीके से लोग को जाना है और आपको सारे कुछ दिखाता हुऊं कैसे क्या करना है देख सकते कि आप लोगों को इसका पर देखने के लिए तो यहां पर आप लोगों को धिकाता हूं कि यह सभूद बना हुआ हैं तो बहुत ही खुब्सूरत त्यारा देखने को लग रहा होगा बहुत ही मतलब आप जिस टाम दुर्गा पूजेम आएगा वहां पर आप लोगों को एसी पूरा फूल एसी रहेगा ऐसा निकी गर्मी लाएगा अभी तो करेस्ट्रक्शन चली रहा है तो बहुत ही अच्छा लोग आपको नीचे सूपर में चल के पूरे अच्छी दिखारना चाहा रहा हूं कि कैसे क्या रहने वाला है तो आप लोग देखिए बहुत ही मस्त व्यूव वाव है बहुत अच्छा लग रहा है आईज देख सकते हैं कि स्ट्रक्शन देखे गाईज बहुत अच्छा से क अब देख सकते हैं अभी यह तो कर्स्ट्रक्शन चली रहा है इस गूफा के अंदर में इन हैं और बहुत ही अच्छा लग रहा है तो आई अगर आप लोग दुर्वापुजा मेला घूमनी आएगा तो इस बार बहुत ही मज़ा आने वाला है तो यह बहुत ही अच्छा से कर्स्ट्रक्शन किया जा रहा है और अभी तुसको और पेंट रोगा पूरे अच्छे से डेकुरेशन किया जाएगा तो आप लोग भी आईए घुमने के लिए बहुत अच्छा लेकिन पर चड़ गया है जहां पर आप लोग को सबसे उचाई पर हैं तो आप लोग यहां स आपको गुफा देखे आईए जोसरा गुफा मैं आप लोग को इन करके दिखा देना चाहता हूं कि बहुत अच्छे तरीके से कस्ट अक्षन किया गया तो कुछ मैं सीनमेटिक व्यूम मैं भी आपनों को दिखाऊंगा कि कि इस तरीके से से स्ट ड़क्शन किया गया है पानी पढ़ने गवाद गाइस तीक ती याइस फाइनली तो बास्के कंप्लीट हो जिगा इसके बाद कुछ दिन के बाद परदा लगने वाला जैसी कपड़ा लेगा आप लोगो बहुत अच्छा दियू देखने को मिलेगा तो आप लोगो चलिए यह देखे यह भैसा सुच दो रहा है चोड़ा रिजस्ट बगल में आप लोगो के आप अपन डाल बने आए जारा है तो आप लोगो बैठेंगे और यह एक जीट गेट है आई देख सकते हैं यही एक जीट गेट है अप लोगो अच्छे दिखा देना चाहता है तो यह आप लोगो एक जीट है उदर अब लोग यहीं पर इंड करते हैं आई होप को यह ब्लोग में अच्छा से इंफर्मेशन मिलीगा होगा बहुत अच्छे से आप लोगो दिखा दिया हो कि व्यार सिर्फ के भैससुर में किस तरीके से बुफा बनाया जा रहा है तो बस इस वीडियो को लाइक करें और शेय अब देखाल में अच्छे से